स्वागत पेलूग अब सभी का फिर से मेरे चेनल की एक और रूझ वीडियो में सो आज कि इस वीडियो की अंदर आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि आप लोग मोबाईल सिंबोल्स को केसे यूज कर सकते हो आप लोग अपने फ्रिफेर के नेम पे तो Free Fire के अंदर जितने भी Famous Symbols है जिन सारे Symbols का आप लोगों का डिमांड था उन सभी Symbols को आप लोगों को मैंने वीडियो बना कर दे दिया था तो उन्ही Symbols में से एक Symbols है Mobile Symbols तो जब मैंने PC Symbols वाली वीडियो अपलोड किया था तो उस वीडियो के नीचे बहुत सारे कोमेंट्स ऐसे भी थे है कि Mobile Symbols जाहिए हाला कि मेरे पास Mobile Symbols तब नहीं था लेकिन अभी के टाम पे मेरे पास एक Mobile Symbols है तो ये Symbols कहाँ पे मिलेगा कैसे Copy करना है कैसे Paste करना है सब कुछ आप लोगों को मैं वीडियो के अंदर बाताऊंगा और बाकि दो मिनिट का वीडियो रहेगा पूरा जुरूर देखना और सबसे पहले आप लोगों को इस वीडियो के Comment Section पे जाना है और वहापे आप लोगों को एक Link मिलेगा जो की Website का और जस्ट क्लिक करना है उस Link पे तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आप लोगों को Interface देखने को मिलेगा और आप लोगों ने पहले भी इस Website में विजर किया होगा और बाकि अगर नहीं हो तो कुछ इस तरह से Interface देखता है और थ्री लाइन का Option है कोने पे देख सकते हो तो यहाँ पे आप लोगों को Tap करना है तो जैसे आप लोगों टेप करोगों यहाँ पे आप लोगों को Rare Symbols का Option दिख रहा है तो इसके उपर Tap करो टिप करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर सर्च सिंबोल्स को ओप्शन दिखेगा यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आप लोगों को लिखना है मोबाइल या मोबाइल सिंबोल्स जो भी आप लोगों को लिखना चाहते हो लिखो यहाँ पर जो मोबाइल लिखने के बाद यहाँ पर एक मोबाइल सिंबोल नहीं लग रहा है लेकिन जो बटम वाला मोबाइल होते हैं उसे की तरह लग रहा है एंड आई तिंग एंडूइड फोन अगर होता तो मतलब उतना मज़ा नहीं आता जैसे बटम वाले मोबाइल देखके लग आप लोगों को टेप करना है और टेप करते ही यह वाला कोपी हो जाएगा है जो पिछले वाले एक वीडियो की अंदर एक बंदा बोल रहा है कि यह बूद नहीं मिल रहा है सो जस्ट यहाँ पे आप लोगो 3-line पे क्लिक करना है यह Google keyboard है अगर आप लोगो फोन के अंदर दूसरा keyboard है तो उस पे शायद अलग दिखाएगा सो लॉंग टेप करके भी आप लोग पेस्ट कर सकते हो जस्ट लॉंग टेप करना है और पेस्ट कर देना है और PC symbols का वीडियो आप लोगों के स्क्रीन के उपर आ रहा होगा सो टेप करके जाके देखो और मिलते किसी next वीडियो में तब तक के लिए सबको बाई बाई